मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज के वीडियो में Rajasthan जीके के 25 बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके आए और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा। साथ ही रोजाना Rajasthan जीके के ऐसे ही वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको डेली Rajasthan जीके के important question के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, Rajasthan में हज हाउस का निर्माण कब और किस जिले में किया गया? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा कि Rajasthan के अंदर हज हाउस का निर्माण कब और किस जिले में किया गया। तो ये 2013 के अंदर किया गया था। डेट आपको पता होनी चाहिए, 5 मई 2013 जयपुर के अंदर। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करते हैं, Rajasthan में दलित समाज को आर्थिक रूप से सशक्त बनाने के लिए अंबेडकर संबल योजना की शुरुआत कब की गई? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, आप लोग ध्यान दीजिएगा कि Rajasthan के अंदर दलित समाज को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के लिए अंबेडकर संबल योजना की जो शुरुआत की गई थी वो की गई थी 2016 के अंदर, 14 अप्रैल 2016। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 3 की बात करते हैं, Rajasthan में प्रथम वक्फ बोर्ड का गठन कब किया गया? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, Rajasthan के अंदर पहला वक्फ बोर्ड का जो गठन है वो कब किया गया? 1999 में, 12 जुलाई 1999। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 4 की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज जो कि किस जिले के अंदर है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न, आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताना कि 25 में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर कमेंट कीजिएगा। तो Rajasthan के अंदर एयरफोर्स फ्लाइंग कॉलेज जो कि जोधपुर के अंदर है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 की बात करते हैं, निम्न में से Rajasthan राज्य में सहकारिता का कार्य भरतपुर व डींग में कृषि बैंक की स्थापना से कब प्रारंभ हुआ? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि सहकारिता का जो कार्य है वो भरतपुर और डींग में जो कृषि बैंक की स्थापना से कब प्रारंभ हुआ था? तो यह 1904 के अंदर हुआ था। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 6 की बात करते हैं, Rajasthan राज्य के किस राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर होने का गौरव प्राप्त है? Rajasthan राज्य के किस राष्ट्रीय उद्यान को विश्व धरोहर होने का गौरव प्राप्त है? तो केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जो कि भरतपुर के अंदर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 7 की बात करते हैं, Rajasthan में रेगिस्तानी भाग में राज्य की कुल कितने प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? Rajasthan के रेगिस्तानी भाग में राज्य की कुल कितने प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? तो 40%, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर है। क्वेश्चन नंबर 8 की बात करते हैं, निम्न में से Rajasthan राज्य का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, Rajasthan राज्य का पहला राष्ट्रीय उद्यान जो कि रणथंभौर है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करते हैं, Rajasthan राज्य का प्रसिद्ध दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि किस जिले के अंदर है? Rajasthan का दर्रा वन्य जीव अभ्यारण्य जो कि बहुत फेमस है और ये किस जिले के अंदर है? तो ये कोटा के अंदर है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करते हैं, Rajasthan राज्य में भरतपुर, करौली और धौलपुर क्षेत्र जो कि किस प्राचीन नाम से जाने जाते हैं? देखिए ये नाम बहुत फेमस है, भरतपुर हो गया, करौली हो गया, धौलपुर हो गया, और इनको जो है प्राचीन किस नाम से जाना जाता था? तो सूरसेन इसका सही उत्तर रहेगा, ऑप्शन ए, जो कि सूरसेन, जो कि भरतपुर, करौली और धौलपुर को प्राचीन समय में सूरसेन के नाम से जाना जाता था। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, Rajasthan राज्य में जैन धर्म को प्रोत्साहित करने वाला मौर्यकालीन शासक कौन था? जैन धर्म को प्रोत्साहन यानी उसका विकास करने वाला जो कि मौर्यकालीन शासक कौन था? ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा, संप्रति, ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, Rajasthan में आने वाली अरावली पर्वत श्रृंखला का कुल भाग कितना प्रतिशत है? Rajasthan के अंदर कितना प्रतिशत भूभाग जो कि अरावली पर्वत का आता है, जो कि अस्सी प्रतिशत, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, Rajasthan राज्य में किस राजपूत रानी ने हुमायूं के पास राखी भेजकर बहादुर शाह के खिलाफ सहायता का जो है संदेश भेजा था? किस राजपूत रानी ने हुमायूं के लिए जो राखी भिजवाई थी और बहादुर शाह के खिलाफ उसके लिए सहायता मांगी थी? तो रानी कर्णवती, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, Rajasthan राज्य में जनगणना 2011 के अनुसार जैसलमेर जिले की जनसंख्या घनत्व आपको बताना है। 2011 के आंकड़े आपको याद होने चाहिए। देखिए जनसंख्या 2011 के आंकड़ों के अनुसार जैसलमेर जिले की जनसंख्या घनत्व, हमने बात की थी जनसंख्या के मामले में जयपुर की जनसंख्या सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो यहाँ पे हम जैसलमेर की बात करें तो सत्रह व्यक्ति वर्ग किलोमीटर यानी मात्र सत्रह व्यक्ति, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा, यानी एक वर्ग किलोमीटर में मात्र सत्रह व्यक्ति निवास करते हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, Rajasthan राज्य में निम्न में से किनके शासनकाल को मेवाड़ की चित्रकला के इतिहास का स्वर्ण युग कहा जाता है? ये एग्जाम में कई बार पूछा गया है, आपको याद होना चाहिए, आगे भी पूछा जा सकता है। Rajasthan जी के कैसे important question पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Rajasthan राज्य में निम्न में से किनके शासनकाल को मेवाड़ की चित्रकला के इतिहास का स्वर्ण युग माना जाता है? तो महाराणा अमर सिंह के, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, निम्न में से Rajasthan राज्य में रेगिस्तान का गौरव किसे कहा जाता है? रेगिस्तान का गौरव जो कि खेजड़ी को कहा जाता है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, अकबर के नवरत्नों में राजपूताना के कौन से कवि थे? इनमें से जो है अकबर के नवरत्न जो कि किए गए थे उनके अंदर राजपूताना के कौन से कवि शामिल थे? तो अबुल फजल, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर 18 की बात करें, Rajasthan राज्य में जनगणना 2011 के अनुसार किस जिले का लिंगानुपात सर्वाधिक है? Rajasthan की जो जनगणना 2011 के अनुसार किस जिले का जो लिंगानुपात है वह सबसे ज़्यादा है? तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा डूंगरपुर का। क्वेश्चन नंबर 19 की बात करें, अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई कितनी? आपको बताना है कि अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई, एग्जाम में प्रश्न सीधा सा बनता है कि अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई बताइए, और ये प्रश्न पूछा गया है, कई बार पूछा गया है। तो ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा छह सौ बानवे किमी। यहाँ पे नौ सौ बासठ दिया जाएगा जो आपको कंफ्यूज करेगा, हमेशा याद रखना 692। क्वेश्चन नंबर 20 की बात करें, Rajasthan राज्य में मेवाड़ के किस महाराणा ने मुगलों से संधि की थी? मेवाड़ के किस महाराणा ने इनमें से मुगलों के साथ संधि की थी? तो अमर सिंह ने, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 21 की बात करें, Rajasthan राज्य में प्राचीन काल में कौन सी नदी प्रवाहित होती थी? Rajasthan के अंदर प्राचीन समय में बहुत पहले की बात है, उस समय कौन सी नदी प्रवाहित होती थी? सरस्वती नदी, ऑप्शन डी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह की, सॉरी क्वेश्चन नंबर 22 की बात करें, Rajasthan में कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य पठार किस नाम से जाने जाते हैं? Rajasthan के अंदर कुंभलगढ़ व गोगुंदा के मध्य जो पठार है वो किस नाम से जाने जाते हैं? तो उन्हें भोराट का पठार कहा जाता है, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 23 की बात करें, Rajasthan राज्य में 7वीं शताब्दी से 12वीं शताब्दी का काल कौन सा काल कहलाता है? 7वीं से 12वीं शताब्दी के बीच में कौन सा काल कहलाता है? तो राजपूत काल, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24 की बात करें, Rajasthan राज्य में बालू के टीलों को हवा से अपना स्थान बदलते हैं वो कहलाते हैं। Rajasthan राज्य में बालू के जो टीले वो हवा से अपना स्थान बदल लेते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? गरियन, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर 25 की बात करें, Rajasthan राज्य में सिंधु घाटी सभ्यता से लेके गुप्त वंश के नमूनों का संग्रह किस म्यूजियम में है? Rajasthan के अंदर सिंधु घाटी सभ्यता से लेके गुप्त वंश के नमूनों का जो संग्रह वो किस म्यूजियम के अंदर है? तो ये बीकानेर के अंदर है, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। निम्न में से Rajasthan राज्य में सर्वाधिक अपवाह क्षेत्र रखने वाली नदी कौन सी है? देखते कितने बच्चे सही उत्तर दे पाते हैं, और ये भी बताइएगा कि 25 में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। किसी भी क्वेश्चन को लेकर कोई डाउट हो, राय या सुझाव देना हो तो आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर देना, और डेली Rajasthan GK के ऐसे important question के वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। Thank you and best of luck.